सभी दोस्तों का welcome है। दोस्तों आज है संडे का दिन और बाहर एकदम ठंडा मौसम हो रखा है, तो वीडियो मैं इंडोर में शूट कर रहा हूँ। तो दोस्तों अब आप वीडियो पे ध्यान मत दीजिए, कुछ क्वालिटी ख़राब आ रही होगी। तो दोस्तों अब इंडोर में ऐसी है, मैंने लाइट वाइट कुछ ज़्यादा नहीं लगाया है। तो अभी चलते हैं हम नर्सरी पे और नर्सरी पे आपको दिखाएंगे कुछ यूनिक तरह के गमले, बहुत ब्यूटीफुल गमले वहाँ पे दिखेंगे और गमले बनते हुए भी दिखाएंगे गमले कैसे बनते हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने इस channel को subscribe नहीं किया ना, तो इसको भी subscribe कीजिए, बेल आइकन ऑन कीजिए ताकि कोई भी nursery की न्यू वीडियो आप मिस ना कर सके। और अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो अभी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और हमको इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए। दोस्तों नई इस nursery की न्यू अपडेट मैं इंस्टाग्राम पे दे देता हूं, तो आप जल्दी जाके फॉलो कीजिए। और हर संडे को हमारी वीडियो आती है, तो आप संडे को वेट कीजिए, हमारी वीडियो आपको मिलेगी हर संडे को। तो आप channel subscribe रखें। और दोस्तों अभी फटाफट वीडियो शुरू होने से पहले इसको लाइक कर दीजिए और इस जगह का मैं आपको एड्रेस भी दे दूंगा जहां पे ये गमले बनते हैं। तो वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखिए, बीच में स्किप करके वीडियो ना जाइए। तो अब शुरू करते हैं वीडियो।
तो आप देख सकते हैं दोस्तों के गमला यहाँ पे कैसे तैयार किए जा रहे हैं। तो ये पहले मसाले को तैयार करते हैं, फिर इन प्लास्टिक के पोट में ऑयल लगाया जाता है ताकि गमला इसमें रह ना जाए, टूट ना जाए, इसलिए उसके बाद फिर इसको रफ़ किया जाता है ताकि गमले की अच्छी मजबूती हो और गमला कुछ दिनों बाद जो ख़राब होने लगता है वो ना हो। तो इसलिए यहाँ पे गमले को काफ़ी मजबूती दी जाती है। तो एक गमले को बनने में तीन दिन लगते हैं, पर यहाँ पे कई गमले बनाए जाते हैं तो तीन दिन बाद गमला तैयार हो जाता है। और देख सकते हैं यहाँ पे कई डिज़ाइन के और इनमें कलर भी किए जाते हैं। देख सकते हैं जिस हिसाब से इसका प्लास्टिक के गमले का डिज़ाइन होगा उसी हिसाब से ही इस गमले में डिज़ाइन आएगी। तो यहाँ पे डेली ये काम होता है, डेली यहाँ से गमले बाहर भी जाते हैं, दिल्ली एनसीआर में भी जाते हैं। तो आप भी अगर यहाँ से गमले ले जाना चाहते हैं, आपका टेरेस गार्डन है या बगीचे के लिए, तो आपको यहाँ पे गमले मिल जाएंगे। अभी आप आपको बता देते हैं कि यहाँ पे किस रेट के गमले आपको यहाँ पे मिल जाएंगे।
तीन दिन में गमला मतलब तैयार हो जाता है।
तो वीडियो अंत तक देखिए और दोस्तों यहाँ का एड्रेस भी हम आपको देंगे, तो वीडियो अंत तक देखें। अब देखिए एक कांच की बोतल से इस गमले की जो सतह है उसको रफ किया जा रहा है।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हर साइज़ के गमले हैं। तो अभी हम इनसे पता करते हैं कि यहाँ पे सबसे छोटे साइज़ का गमला और सबसे बड़े साइज़ के गमले का क्या प्राइस होएगा। तो आप देख सकते हैं नर्सरी पे। तो दोस्तों यहाँ पे ये दस साल से इनको ऊपर हो गया है। मैंने जब पता किया तो दस साल से ऊपर ही इनको हो गया है ये काम करते हुए। तो काफ़ी इनको हुनर है इस काम का। तो देख सकते हैं यहाँ पे कई वर्कर लोग हैं जो कि गमले बनाते हैं और गमला भी इनका बहुत दूर दूर ये बताते हैं, यहाँ से गमले जाते हैं। तो यहाँ पे आपको हैंगिंग पोट भी मिल जाएँगे, प्लास्टिक के गमले भी आप लेना चाहें तो इस नर्सरी पे ले सकते हैं, पर वो वीडियो मैं अगली वीडियो में कवर करूँगा। तो अभी फ़िलहाल आप देखिए कि आप cement ke gamle कहाँ से ले सकते हैं और वो भी इतने मजबूत गमले। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सारे गमले जो है कि धूप में रखे हुए हैं। दोस्तों गमला अगर ज़्यादा ही धूप में रहे और उसे नमी मिलती रहे तो गमला उतना ही मजबूत होता है, ऐसा कि ये लोग बताते हैं। तो चलते हैं यहाँ के जो ये वर्कर हैं इनसे पूछते हैं कि गमला क्या रेट है, क्या साइज़ रहता है। तो हम इनसे पूछने की कोशिश करते हैं। अभी ये काम में बहुत बिजी हैं तो देखते हैं ये क्या बताते हैं यहाँ के लिए। तो दोस्तों ये देख सकते हैं कांच की बोतल है और कांच की बोतल से ही गमले की देख सकते हैं, ताकि जब इसमें रूट बने तो अच्छे से रूट डेवलप हो सके। तो चलते हैं हम इनसे बात करते हैं।
सबसे छोटा गमला कितने का मिलेगा?
तीस रुपए।
बीस रुपए।
तीस।
तीस रुपए। वो कितने इंच रहेगा?
आठ।
आठ इंच। अच्छा, और सबसे बड़ा गमला अगर लेंगे तो?
दो सौ।
दो सौ रुपये। वो कितना इंच रहेगा?
अठारह।
अठारह इंची का।
तो दोस्तों आप यहाँ पे अपने मनपसंद जिस साइज़ का आपको प्लांट लगाना है उस हिसाब से आप यहाँ पे गमला ले सकते हैं। अगर आपको फ्लावरिंग प्लांट लगाने पसंद है तो आप इस यहाँ से आठ इंची और आप दस इंची बारह इंची गमला बाय कर सकते हैं। अगर आप फ्रूटिंग प्लांट लगाना चाहते हैं तो आपके लिए अठारह इंची गमला ही सही है। और दोस्तों अठारह इंची में अच्छे से प्लांट फ्रूटिंग दे देता। अब आप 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 देखिए इधर गमलों को कलर किया जाता है ताकि वो और भी खूबसूरत लगे। तो आप देख सकते हैं इधर रंग बिरंगे कलरफुल गमले रखे हुए हैं। तो उधर गमले बनते हैं सीमेंट के और इधर सीमेंट के गमलों पे कलर किया जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको तुलसी के लिए भी मिल जाएगा, जैसे कि आप अपने टेरेस गार्डन पे या अपने आंगन में तुलसी लगाना चाहते हैं तो इस तरह के ढाई सौ रुपये है। और ये देख सकते हैं ये जो गमला है कमल की, ये छः सौ रुपये पीस है।
तो आप इसे भी बाय कर सकते हैं। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि यहाँ का एड्रेस क्या है। तो दोस्तों आप लास्ट तक आए हैं तो आपको बताते हैं, यहाँ का एड्रेस हम नेक्स्ट वीडियो में आपको देंगे। तो आप उसके लिए हमारे channel को subscribe करें और जो घंटी का आइकन है उसे ऑल पे सिलेक्ट रखें ताकि नेक्स्ट वीडियो आए तो आप यहाँ का एड्रेस ले सकें और यहाँ से अपने मनपसंद गमले बाय कर सकें। तो जल्द ही मिलते हैं आपको नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनी बागवानी का ख्याल रखिए। जल्दी आपसे मुलाकात होती है, तब तक के लिए जय हिंद।